दिली ही नहीं पूरे देश के कई शेहरों में परिशान करने वाली तस्वीरें देखने को मिल रही हैं कहीं सडके डूबी हैं तो कहीं घर लहाजा लोगों को भारी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है उत्राखंड के अरी द्वार में तो कई गाड़ियां नदी में बह गई बारिश और बार का विक्राल रूप शेहर शेहर सैलाब का कहर बार में बेबस जिन्दगी बेकाबू बार का प्रहार सडकों पर बहा सैलाब मौनसून की शुरुआत क्या हुई हर जगह पानी का पहरा दिखाई देने लगा देश के कई शेहर जलमगन हो गए आशियाने ढहने लगे सडके तालाब में तबदील होने लगी तो नदियों में उफान नजर आने लगा सडकों पर आया सैलाब पीली भीत यूपी पहली बारश में सिर्फ डिली का हाल बुरा नहीं देखा बलकि यूपी के कई शेहरों का हाल बेहाल देखा ये तस्वीरें यूपी के पीली भीत शेहर की हैं जहां पहली ही बारिश ने नगरपालिका के सारे दावों को ध्वस्त कर दिया सडकों पर पानी इतना भर गया कि वहां मौजूद स्कूटर, मोटरसाइकल उसमें डूबे नजर आने लगे गनीमत थी कि कार के पहिये थोड़े बड़े होते हैं वरना कारे भी सेलाब में समा जाती बारिश में डूब गया महला, संभल, यूपी अब आपको यूपी के एक और जिले की तस्वीर दिखाते हैं संभल के सदर इलाके से आई, इन तस्वीरों में पूरा महला जल्मग ने दिखाई दिया अपने ही महले में एक जगह से दूसरे जगह जाने के लिए ट्रेक्टर और बैल गारी का सहारा लेते लोग दिखे यही नहीं, महले के रास्तों पर इतना पानी भरा दिखाई दिया कि मोटर साइकल भी डूब गई पानी बरसने का बेसबरी से इंतजार किया जा रहा था लेकिन जब इंदर देवता महर्बान हुए तो इतने महर्बान हो गए कि पूरे महले को ही डुबा दिया लोगों के आशियानों के अंदर पानी भर गया अगर इस महले में पानी की निकासी की विवस्था दुरस्त होती तो शायद ये मनजर नजर नहीं आता दूब गया डियाम का ओफिस हर्दोई यूपी बारिशे से ना सिर्फ आम लोग बलकि खास लोगों पर भी मुसीबत आन पड़ी है यूपी के हर्दोई से कुछ ऐसी ही तस्वीर आई है हर्दोई में एक घंटे की बारिशे से पूरा शेहर जलमगन हो गया हर्दोई के डियाम आफिस में भी बार का मनजर नजर आने लगा तो वहीं सरकारी अफसरों के दफ्तरों और घरों में बारिश का पानी घुस गया जिससे अफसरों के घरों में सामान तो भीग ही गया घर में बैटने की जगह तक भी नहीं रही उत्तरा खंड के कोट द्वार में बार का अलर्ट है पहाणों पर भारी बारिश के बाद नदियों का पानी उफान पर है उधर हरी द्वार के उपरी इलाके में बारिश के बाद सूखी पड़ी खड़खडी नदी में उफान आ गया और नदी से पास खड़ी गाड़ियां कागस की नाव की तरह बहने लगी गाड़ियां बहकर गंगा नदी में पहुँच गए वहीं देहरादून में हुई बारिश से लोगों को रहत तो मिली लेकिन कई जगों पर जल जमाओ हो गया तो कुछ जगों पर सड़क धंस गई और गाड़ियां भी फंस गई गाड़ियों को जेसीबी की मदद से किसी तरह निकाला गया उधर हलद्वानी में रेकॉर्ड बारिश दर्च की गई बारिश ने सरकारी इंतजामों की पोल भी खोल कर रख दी नालियों का पानी सड़क पर बहता देखा ब्यूरो रपोर्ट न्यूज एटीन बात करेंगे नुपुर जिले के कोत्मा विकासखंट की जहां ग्राम पंचात सजा ठोला में इस्थिति गौशाला जहां कई महिनों से गौशाला में आहार की विवस्था ही नहीं है गौशाला की तस्वीरें देखकर आप खुद अंदाजा लगा सकते हैं कि वहां पर रह रही गाएं कैसे जीवित हैं कई महिनों से गौशाला में भूसा नहीं है, उन्हें खाने चरने के लिए गौशाला से बाहर खदेड़ दिया जाता है, जिमिदार इस पर कुछ भी बोलने से बच रहे हैं जानवर रखते हैं, जानवर तो हैं, जानवर को भोजन देने के लिए जानवर भूसा अपार देते हैं अनुपुर जिले के कोत्मा विकासखंड अंतरगत ग्राम पंचायत साजा टुला हम आये हैं यहाँ पर जो गौसाला बना है यह गौसाला बनी तो है यहाँ पर जानवार भी काफी मात्रा पे हैं लेकिन उनको भोजन के लिए उनको खाने के लिए कुछ भी नहीं दिया जाता भूसा करीब 3-4 महीने हो गए खतम है उसके बावजूद यहां के जो सरपन सचिव जो जिम्मेदार लोग है वो इस भी से पर ध्यान नहीं दे रहा है जानवरों को जो यहां के जो देखता है देखभाल करते हैं उनको बाहर ढेलने पर मजबूर होते हैं जानवरों को यहा को सेवा नहीं हो रही है आज भी वो बाहर पर ही आधारीत है मैं रवी कुमार जा नियुजटिन अनुपूर और MP में सबसे अधिक पीम आवास हैं फिर भी राजधानी भोपाल में 1801 में जुग्गी बस्तियां बसी हैं सरकार इन जुग्गी बस्तियों को विस्थापित करने का प्लान बनाती है लेकिन हर बार प्लान ठंडे बस्ते में चला जाता है आपको बता दें कि वर्तमार में एक लाग पचास हजार से अधिक जुग्गियां है और अब एक बार शेहरी इलाकों में एक करोड आवास बनने हैं उमिद है कि शायद अबरालधानी के पाउश इलाकों में से जुग्गियां हट जाएं शेहर में लगातार बड़ा रही जुग्गियों को लेकर नगर निक सपलब्द करा रही है आयुक्तोर नगरनियम के हमारी टीम को आधार कार्ड से हित गराई को लिंक करने के लिए हमने एक कार्योजना पर काम किया है खराब हो गई है इस्तिती खराब एक तो पहली बात तो उन मकानों का गुरूबत अच्छी नहीं थी उसकार तो लोगों ने उनको बेज दिया या औरकरिस्ट हो गए और खासकर जो बाकान दिये गए वो कई ने कई अंदा बाटे लेवड़ी चीन चीन के दे वाला हाल हुआ जो जो लाजिन का लाजिदी रसूप था उनको पकान मिल गए कई हिद्गराई ऐसे हैं बोपाल में आज ही भूम रहे हैं जिनने बीपी ज़ार पर जमा करें आते हुए उसे यह कहा गया कि आपको रिशी नगर में माकान दिया जाएगा 20,000 रुपे जमा होने की उपरांत भी आज तक उनको जो है ना तो पैसा वापस किया गया उनका और नहीं जो है उनको माकान दिया गया और इसके साथ ही पुलेटिन में बहुत इतना ही लेकिन खबरों का सिलसला लगाता जारी है